स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Aditya motoride में और आज हम बात करेंगे नौ upcoming bikes के बारे में जो 2024 में भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है टॉर्क क्रेटोस एक्स। ये एक इलेक्ट्रिक बाइक है जिसकी प्राइसिंग यहाँ पर रहेगी एक लाख साठ हज़ार रुपये। जो बाइक का लुक्स एंड डिज़ाइन है वो काफ़ी स्पोर्टी और मस्कुलर है। नेक्ड कैटेगरी के अंदर ये बाइक आती है। इसके इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो सामने आपको और एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप मिलेगा, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलेगी और यहाँ पर एलईडी इंडिकेटर्स इसमें ऑफर किए जाएंगे। अब बात कर लेते हैं इसकी रेंज के बारे में। तो ये जो बाइक है ये एक चार्ज में तकरीबन नॉर्मल जो आप अगर राइड करते हो तो उसमें 180 किलोमीटर ट्रैवल कर लेगी और अगर आप थोड़ा सा एग्रेसिव राइड करते हो, स्पोर्ट्स मोड में राइड करते हो उस बाइक को, तो ये आपको 140 किलोमीटर्स की रेंज प्रोवाइड करवा देगी। और अगर बात कर लेते हैं कि कितनी देर में ये बाइक चार्ज हो जाएगी तो छः से सात घंटे में ये बाइक ज़ीरो टू हंड्रेड चार्ज हो जाती है। बाकी जो यूएसडी फोक सस्पेंशन है और जो उसके मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन है, उनकी जो वर्किंग है वो भी आपको बहुत तगड़ी ऑफर करवा दी जाएगी। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाज़ार में LAUNCH हो जाएगी तो मई 2024 तक ये बाइक भारतीय बाज़ार में LAUNCH होने वाली है। नंबर टू पर आती है Yamaha X S R one twenty five. X S R one twenty five एक नेक्ड कैटेगरी की नियो रेट्रो स्पोर्ट्स बाइक है जिसकी प्राइसिंग यहाँ पर रहेगी एक लाख बीस हज़ार रुपये। जो बाइक का लुक्स एंड डिज़ाइन है वो यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। बात कर लेते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स की, तो यहाँ पर आपको ऑल एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप मिलेगा, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और बल्ब इंडिकेटर्स इसमें ऑफर किए जाएंगे। बात करते हैं इसके इंजन की, तो यहाँ पर आपको मिलेगा वन ट्वेंटी फोर सीसी का oil cooled single cylinder engine जिसमें आपको 15 बीएचपी की पावर और 14.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। इसमें आपको फीचर्स मिल जाते हैं, डिजिटल मीटर यहाँ पर आपको दिया जाएगा, अपराइट हैंडल बार मिलेगा, तो आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर ट्रैवल कर लोगे और जो राइडर है उसको किसी भी तरह का बैक पेन नहीं आएगा। Dual disc with single channel ABS यहाँ पर आपको प्रोवाइड किया जाता है। सामने आपको टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो मई 2024 तक ये बाइक भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर थ्री पर आती है Honda C B one twenty five R. C B one twenty five R एक naked street fighter sports bike है जिसकी प्राइसिंग यहाँ पर रहेगी एक लाख बीस हज़ार रुपये। जो बाइक का लुक्स एंड डिज़ाइन है वो यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। जो उसके टैंक पर काउल है वो बाइक को बहुत ही स्पोर्टी और एग्रेसिव लुक देता है। इसके इलेक्ट्रिकल्स की बात कर लेते हैं, सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलेगी, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और एलईडी इंडिकेटर्स आपको इस बाइक में प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। बात करते हैं इसके इंजन की, तो यहाँ पर आपको मिलेगा वन ट्वेंटी फोर सीसी का single cylinder oil cooled engine जिसमें आपको 14.7 बीएचपी की पावर और 11.6 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बात कर लेते हैं इस बाइक के फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको डुअल चैनल एबीएस दिया जाएगा, ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, सामने आपको टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो जून 2024 तक ये बाइक भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर फोर पर आती है कीवे आर के एफ वन ट्वेंटी फाइव।
ये एक 125 सीसी की कम दाम की एक स्पोर्ट्स बाइक है, जिसकी प्राइसिंग यहाँ पर रहेगी एक लाख रुपए और एक लाख रुपए के हिसाब से जो फीचर्स हैं, जो लुक्स है बाइक में ऑफर किए जाते हैं, वो बहुत ही शानदार आपको मिल जाते हैं। यहाँ पर जो लुक्स है वो आपको बहुत ही स्पोर्टी मिल जाता है। इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो यहाँ पर आपको एलईडी हेडलाइट्स फ्रंट में मिलेगी, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और बल्ब इंडिकेटर्स इसमें ऑफर किए जाएंगे। बात कर लेते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में, तो यहाँ पर आपको दिया जाता है 124 सीसी का single cylinder oil cooled engine, जिसमें आपको 11 bhp की पावर और 10 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको 5 मिल जाएंगे। बात कर लेते हैं इस बाइक के और कुछ फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल दिया जाएगा, फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। बात कर लेते हैं इस बाइक के एबीएस फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको सिंगल चैनल एबीएस दिया जाएगा और डुअल डिस्क ब्रेक में आपको ये वाली बाइक मिल जाएगी। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाज़ार में LAUNCH हो जाएगी, तो दोस्तों जून 2024 तक ये बाइक भारतीय बाज़ार में LAUNCH होने वाली है। नंबर फाइव पर आती है होंडा रिबेल 250। रिबेल 250 एक क्रूज़र बाइक है, तो जिसको भी टूर करना पसंद है उसके लिए एक बहुत ही शानदार बाइक यहाँ पर होंडा कंपनी लेकर आने वाला है। इस बाइक की कीमत रहेगी एक लाख साठ हज़ार रुपये। जो बाइक का लुक्स एंड डिज़ाइन है वो बहुत ही शानदार है, एकदम बढ़िया फील आपको इसको चलाने में आने वाला है। इसके जो इलेक्ट्रिकल्स हैं, सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स ऑफर करते हैं, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और एलईडी इंडिकेटर्स यहाँ पर आपको दिए जाते हैं। जो सिटिंग पोस्चर है वो अपराइट है, तो आपको चलाने में भी इसको मज़ा आएगा। बात करते हैं इसके इंजन की, तो यहाँ पर आपको मिलेगा 234 सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 22 bhp की पावर और 20 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको 6 मिल जाएंगे। फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल यहाँ पर आपको दिया जाएगा, सामने आपको टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन मिलेंगे, पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिलेगा, डुअल डिस्क ब्रेक और सिंगल चैनल एबीएस, या फिर हो सकता है कि डुअल चैनल एबीएस यहाँ पर आपको दिया जाएगा। बाकी जो लुक्स है वो तो आपको शानदार मिल ही जाता है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो मई 2024 तक ये बाइक भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर सिक्स पर आती है KTM Duke 125। Duke 125 का नया लुक्स बहुत ही जल्द भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाला है। इस बाइक की कीमत रहेगी one lakh seventy thousand rupees. हाँ, ये थोड़ी सी ओवर प्राइस है, लेकिन जो लुक्स है, जो फीचर्स हैं वो आपको बहुत ही तगड़े ऑफर अप किए जाने वाले हैं। जो ओवरऑल बाइक का लुक्स है वो पहले के मुकाबले और भी ज़्यादा स्पोर्टी और मस्कुलर कर दिया गया है। इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो यहाँ पर आपको सामने एलईडी हेडलाइट्स दी जाएंगी, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट दी जाएगी और एलईडी इंडिकेटर्स यहाँ पर आपको मिल जाने वाले हैं। बात कर लेते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में, तो यहाँ पर आपको दिया जाने वाला है 124 सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 14.5 bhp की पावर और 12 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको 6 मिल जाएंगे। बाइक में आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल दिया जाएगा, डुअल चैनल एबीएस और डुअल डिस्क ब्रेक यहाँ पर आपको ऑफर किए जाएंगे। सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा और जो ओवरऑल लुक्स है वो आपको कम्प्लीटली बहुत ही बल्कि और एग्रेसिव मिलने वाला है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो अप्रैल एंड या फिर मई के स्टार्टिंग में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर सेवन पर आती है Yamaha M T one twenty five. M T one twenty five बहुत ही जल्द भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। इसकी कीमत रहेगी एक लाख बीस हज़ार रुपये। जो बाइक का लुक्स एंड डिज़ाइन है वो सिमिलर रहेगा एम टी फिफ्टीन की तरह ही, बस यहाँ पर आपको थोड़े बहुत नए कॉस्मेटिक चेंजेस देखने को मिल जाने वाले हैं। जो हेडलाइट्स वगैरह का सेटअप है वो आपको सेम ही मिलेगा, बस जो यहाँ पर स्टिकरिंग वगैरह है वो आपको नई सी यहाँ पर मिल जाएगी। बात करते हैं इसके इंजन की, तो यहाँ पर आपको दिए जाने वाला है वन ट्वेंटी फोर सी सी का single cylinder oil cooled engine, जिसमें आपको फोर्टीन बी एच पी की पावर और इलेवन न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको all new fully digital instrument console दिया जाएगा, डुअल चैनल एबीएस यहाँ पर आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। यामाहा की एडवांस टेक्नोलॉजी आपको यहाँ पर मिलेगी। सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेगा, पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिलेगा। तो एक कम प्राइस में बहुत ही बढ़िया फीचर्स के साथ यामाहा एमटी भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कब तक आ जाएगी, तो जून 2024 तक ये बाइक भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर एट पर आती है बेनेली 402S। ये एक 400 सीसी की naked street fighter sports bike है जो कि यहाँ पर आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। इस बाइक की कीमत रहेगी तीन लाख रुपए और तीन लाख रुपए के हिसाब से यहाँ पर आपको एडवांस फीचर मिल जाते हैं और जो लुक्स है वो आपको एकदम सुपर बाइक्स जो आती है ना उससे सिमिलर लुक्स मिलता है कम दाम में। तो एक बहुत बढ़िया बाइक यहाँ पर आने वाली है। इलेक्ट्रिकल्स की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको एलईडी हेडलाइट्स ऑफर की जाएगी, एलईडी इंडिकेटर्स दिए जाएंगे, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिल जाने वाली है। बात करते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में, तो इसमें आपको मिलेगा 399.3 सीसी का two cylinder B S six engine, जिसमें आपको 39.4 बी एच पी की पावर और 35 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। बहुत ही ज़्यादा अच्छी पावर आपको यहाँ पर मिल जाएगी और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाने वाले हैं। जो बाइक का सस्पेंशन सेटअप है उसमें आपको सामने यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेगा, पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिलेगा। जो बाइक में ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपको 180 एम एम का मिल जाएगा। फ्यूल टैंक कैपेसिटी यहाँ पर आपको 16 लीटर्स की मिलेगी। डुअल चैनल एबीएस और डुअल डिस्क ब्रेक के साथ में आपकी वाली बाइक मिलेगी और ओवरऑल यहाँ पर आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलने वाला है। तो बहुत सारे फीचर्स आपको यहाँ पर मिल जाने वाले हैं इस प्राइस सेगमेंट में। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो मई 2024 में ये बाइक भारतीय बाजार में कंफर्म LAUNCH होने वाली है। नंबर नाइन पर आती है Yamaha X S R one fifty five. X S R one fifty five का काफ़ी लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। इस बाइक की कीमत रहेगी एक लाख साठ हज़ार रुपये। जो ओवरऑल लुक्स एंड डिज़ाइन है बाइक का वो बहुत ही शानदार है। नियो रेट्रो बाइक के अंदर ये बाइक आती है, मतलब कैटेगरी के अंदर। इलेक्ट्रिकल्स की बात करते हैं, यहाँ पर आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलेगी, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और एलईडी इंडिकेटर्स इसमें आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। इंजन की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको मिलेगा 155 सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 19.3 bhp की पावर और 14.7 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, अपराइट हैंडल बार मिलेगा, तो जो राइड करेगा ना उसको बैक पेन जैसा कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। Dual disc with dual channel ABS यहाँ पर आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाएगा। अब अगर बात करें कि ये बाइक कब तक भारतीय बाज़ार में LAUNCH हो जाएगी, तो मई एंड या फिर जून के स्टार्टिंग में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाज़ार में LAUNCH होने वाली है। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि नौ BIKES में से कौन सी बाइक यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई है। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.